अभी भुवनेश्वर में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और भुवनेश्वर में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है रिसेंटली, तो उसमें काउंसिल्स का जो, जो सीनियर काउंसिल्स थे उनसे डिस्कशंस चल रहा था। तो डिस्कशंस में जो निकल के आया है the reality of the grace mark, मैं उसके बारे में आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ, बिकॉज बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो ग्रेस मार्क को लेकर के काफ़ी परेशान हैं कि सर ग्रेस मार्क मिलता है कि या नहीं मिलता है। तो मैं आपको स्पेसिफिकली बता दूँ जो मेरे डिस्कशंस में निकल के आया है, दैट इज़ उनका कहना यह है कि येस icai ग्रेस मार्क आपको देता है, राइट। और ग्रेस मार्क जो है स्पेसिफिकली किसी स्पेसिफिक कैटेगरी को नहीं मिलते हैं, मतलब इंटर वालों को अगर मिलते हैं तो दैट इज़ फाउंडेशंस वालों को भी मिलेंगे और उसमें आपको सीए फाइनल वालों को भी मिलेंगे, राइट। तो ग्रेस मार्क इक्वली मिलते हैं but depending upon the circumstances, मतलब अलग अलग स्लॉट है icai का। जैसे कि आपको मैंने बताया हुआ है कि अगर आपका एग्रीगेट 196, 197, 198, मतलब 196 से लेकर 199 बन रहा है जो भी आपका इस स्लॉट में आ रहा है, या फिर उसके साथ साथ आपका अगर कोई पेपर में 37, 38, 39 नंबर अगर आ रहा है तो ऐसे केस में ऐसे ही टू टू थ्री मार्क्स का ग्रेस मार्क देकर के आपको पास करती है, राइट। अपार्ट फ्रॉम दैट एक चीज़ और भी है, इसमें icai ये भी कहता है कि अगर मान के चलो सिनारियो आपका 200 क्रॉस हो रहा है, मतलब 200 से ऊपर जा रहा है और आपका किसी एक पर्टिकुलर पेपर में 36, 37, 38 भी जा रहा है तो भी जा कर के आपको पास कर दिया जाता है। और तीसरा स्लॉट उन्होंने ये भी बोला है कि ऐसा भी हम ग्रेस मार्क हम आपको उनको तब भी प्रोवाइड करते हैं बच्चों को कि अगर मान के चलो आपका कोई पेपर टफ बना है, जो बिल्कुल आउट ऑफ बॉक्स पेपर आया है जिसमें आपको मतलब 40 मार्क्स लाने मुश्किल हो रहे हैं, 35, 36, 37 के आसपास, तो ऐसे केस में उसमें भी ग्रेस मार्क दे करके आपको पास कर दिया जाता है। ठीक है, तो वीडियो कैसी लगी यार प्लीज़ बताओ, लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। ऐसी रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन आपको मैं आगे भी देता रहूँगा। मोर अपडेट्स के लिए आप प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर लें, चैनल को सब्सक्राइब करके। Thank thanks a lot, thanks for watching this video, God bless all of you.